हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज मैं आया हूं आपके सामने भरवा करेले की डिश लेके। इसके लिए मैंने चार मीडियम साइज़ के करेले लिए हैं और आप देख सकते हैं इन करेलों को छिल लिया है और इसके अंदर के जो बीज हैं इसको हमने निकाल दिया है। ये करेले के छिलके और ये बीज हैं, इसको हम फ्राई करेंगे। और फ़िलहाल इसमें थोड़ा नमक डाल के रखा है ताकि इसमें इसका कड़वापन कम हो जाए। आप देख सकते हैं करेले में भी हमने वाइट वाइट ये नमक ला लगा के रखा है। इससे क्या होता है, इसका जो तीतापन है, जो कड़वापन है, वो कम हो जाएगा। और अभी हम इसको इसी कंडीशन में टेन टू फिफ्टीन मिनट इसको रखेंगे। ये पंद्रह मिनट हो गए हैं। तो जो करेले में और करेले के ये जो बीज और छिलका था, इसमें जो एक्स्ट्रा जो सॉल्ट था इसको धो के पानी से निकाल लिया है। और करेले को भी आप देख सकते हैं, इसको धो के निकाल दिया है। अभी मसाले के लिए हमने ये प्याज लिया है, ये टमाटो है, ये अदरक है, इसको थोड़ा मोटा मोटा काट लिया अदरक को हमने। और ये ये थोड़े लहसुन है, इसको भी ऐसे ही मोटा मोटा काटा है। और थोड़ी चिलीज़ है इसमें। इनको अभी हम कढ़ाई में फ्राई करेंगे। ये कढ़ाई मेरी गर्म हो गई है और इस इस कढ़ाई में हम डालेंगे थोड़ा सरसों का तेल, थोड़ा घुमा के डाल देंगे इसको। ये देखिए तेल गर्म होने को गया है, तो उस पर मैं ये एक चम्मच जीरा, जीरा थोड़ा जैसे ब्राउन होता है, हम इसमें पहले गार्लिक डाल देंगे। गार्लिक को लाल नहीं होने देंगे। अभी हम तुरंत अनियन डाल देंगे। ये अनियन चला गया है। और टमाटर को हम अनियन जब थोड़ा गोल्डन हो जाएगा तब डाल देंगे। और ये कुकिंग जो है हाई फ्लेम में ही है, अभी चूल्हा हम धीरे नहीं करेंगे। और ये थोड़ा नमक डाल देंगे इसमें।
तीखापन करने के लिए चिली पाउडर, और ये आई है हल्दी। अभी थोड़ा इसको हिला लेते हैं अच्छे से। अभी इस स्टेज में हम इसमें हरी मिर्च और अदरक डाल दिया है हमने इसमें। थोड़ा सा इसको हिलाते चलेंगे। ये गया टमाटर। अब ये टमाटर को भी हम इसमें मिला देते हैं। इसको थोड़ी देर हम पकाएंगे। ओके, अभी आप देख सकते हैं इसने थोड़ा सा तेल छोड़ दिया है, ये ऑलमोस्ट रेडी है। अभी हम इस स्टेज में आ, कि मेरे पास किचन किंग मसाला है, ये मैं इसको भी एक चम्मच में ऐड कर दूंगा इसमें। ये आप देख सकते हैं ये किचन किंग मसाला है। अभी इसको भी हम थोड़ा सा इसमें हिला देंगे। अब ये जो करेले का जो अंदर का बीज और उसका जो छिलका था, इसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम इसमें थोड़ा पकाएंगे। आप चाहें तो इसको अपने हिसाब से थोड़ा तीखा भी कर सकते हैं। ओके, चूल्हा को सिम में कर देंगे और थोड़ी देर इसको सिम आंच में पकने देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी ये मसाला मेरा अच्छे से रेडी हो गया है। ये देखिए, ये तेल छोड़ दिया इसने। अभी इस, इस स्टेज पे इसको हम अभी चूल्हा बंद कर देंगे और इसको हम जब भी थोड़ा ठंडा हो जाएगा इसको हम दरदरा पीस लेंगे मिक्सी में। बहुत फाइन नहीं पीसना है, थोड़ा कोर्स फॉर्म में हमें पीसना है इसको।
देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसको मिक्सी में दरदरा पीस लिया है इसको, ये भी ऐसा है। और इसको अभी हम करेले के अंदर भरने जा रहे हैं। ये करेले को ले लिया, अभी इसमें करेले में इसका मसाला भरा जा रहा है। भरने के लिए मैंने अपनी वाइफ की मदद ली है। ये देखिए, इस तरीके से भर देंगे इसको। और अब इसको हम इसमें धागा लपेट देंगे। ये देखिए, धागे को हम इस तरीके से लपेट देंगे। धागा लपेटने से क्या होता है, जब हम फ्राई करते हैं तो ये करेला खुलता नहीं है और फिर आ, फ्राई होने के बाद में इसको हम खोल सकते हैं धागे को। देखिए फ्रेंड्स, अभी ये सारे रेडी हो गए हैं, सबको बांध दिया गया है। ये कढ़ाई में तेल गर्म हो गया है, मस्टर्ड ऑयल, और इसको अभी हम एक एक करके इसमें ऐड कर देंगे। तो ये अभी फ्राई हो रहा है। अभी आ, मैं चूल्हा सिम पे कर दिया है। इसको टाइम टू टाइम उलट पलट करके इसको पलटाना ताकि ये चारों साइड से पक जाए। चलिए फ्रेंड, इसको भी हम चूल्हा थोड़ा तेज तेज कर देते हैं और इसको हम थोड़ा सा पलट देंगे साइडों से। ये थोड़ा थोड़ा पलटेंगे हम, ज़्यादा नहीं पलटेंगे इनको। ये देखिए, एक साइड का ही थोड़ा पक गया है। अभी थोड़ी देर और इसको ऐसा छोड़ देंगे हम। आ, अब मैं चूल्हा को सिम में कर देता हूँ। इसको भी हम पलट देंगे। भरवा करेला बनाने में थोड़ा सा मेहनत तो लगती है दोस्तों, मगर ये खाने में उतना ही टेस्टी होता है। अभी इसको और थोड़ा टाइम लगेगा पकने में।
ओके, ये देखिए फ्रेंड्स, ये बन के रेडी हो गया है। आप लोग भी इसको ट्राई करिएगा और बताइएगा कि आपका कैसा बना है। और कुछ अगर आपको कोई डिश आपको लगता है कि सिंपल तरीके से बनानी है, आप कमेंट लिख करके लिख के मुझे भेज सकते हैं, मैं उसको बनाने की कोशिश करूँगा। Thank you.